नमस्कार दोस्तों, मैं vimlesh.gautam और आप देख रहे हैं BBB Overseas। दोस्तों अभी अपडेट है, Singapore में Work Permit के एप्लीकेशन सबमिशन चालू हो चुका है। आज से Work Permit एप्लीकेशन चालू हो जाएगा आज शाम दिन में। और इसमें जो फर्स्ट डे में जो पहले से वेटिंग के जो एप्लीकेशंस थे वो लगभग अस्सी हज़ार के लगभग एप्लीकेशन Work Permit के मीन्स प्रोसेस में है। सो आप इस चीज़ का आइडिया लगा सकते हो कि कितने लोग इंतज़ार कर रहे थे Work Permit अप्लाई करने के लिए और इस दिन का इंतज़ार कर रहे थे कि कब Work Permit एप्लीकेशन चालू हो जाएंगे। उन सभी लोगों के लिए जिनका प्रोसेस हमारे यहाँ पर सबमिशन हो चुका है, उन सभी का फीफो सिस्टम से डब्ल्यू पी अप्लाई शुरू हो जाएगा और बहुत जल्दी उन लोगों का वीज़ा आना चालू हो जाएगा। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये थी कि एम ओ एम काम करना शुरू करना चाहिए। पहले लॉकडाउन की वजह से सब कुछ बंद हो गया था, बाईस अप्रैल के बाद से सब चीज़ बंद हुई थी, लेकिन अभी आज से M O M application submission accept करना चालू कर रहा है। तो जैसे सबमिशन शुरू हो जाएगा फीफो सिस्टम से सभी लोगों के एप्लीकेशंस हो जाएंगे और जैसे उनका वीज़ा इश्यू होगा वैसे उनको आईपी लेटर भी मिल जाएगा। दोस्तों क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, ये शुरू की बात करूँ, अभी वेटिंग में जो है वो अस्सी हज़ार से ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं जो क्यू में हैं Work Permit के लिए Singapore में। दोस्तों ये अपडेट हुआ Singapore में Work Permit एप्लीकेशन एक्सेप्ट करने के लिए। अब इसमें नेक्स्ट चीज़ ये है कि जो लोग भी Singapore में Work Permit के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, Work Permit में जो प्रोफाइल है सिंपल जनरल हेल्पर की प्रोफाइल है, या फिर जो प्रोफाइल हम वीडियो के माध्यम से आपको शेयर करेंगे, उन सभी प्रोफाइल्स के लिए जो लोग भी अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। जो समय अवधि दी जाती है उस समय अवधि में अब उनका काम हो जाएगा। अभी लॉकडाउन का इफेक्ट नहीं पड़ेगा, इतनी हम उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि चीज़ें धीरे धीरे करके नॉर्मल हो रही हैं। यदि आप कैलकुलेशन करो तो जब अप्रैल में लॉकडाउन लगाया गया था, फ्लाइट पर बैन लगाया गया था, उस टाइम पर चार लाख से भी ज़्यादा केस हो गए थे एक दिन में। लेकिन आज की बात करेंगे तो आज अस्सी हज़ार से भी कम केस हो रहे हैं पर डे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है हमारे देश के लिए और दूसरे देशों के लिए कि जो भी फिगर है, जो भी आंकड़ा है, ये दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है, जिससे कि जो भी पाबंदियां लगी हैं फ्लाइट पे, बैन में, वो सभी पाबंदियां धीरे धीरे करके हट जाएंगी। फिलहाल डब्ल्यूपी के एप्लीकेशन शुरू होने वाले हैं, स्टडी वीज़ा का भी शुरू मीन्स वो प्रोसेस में ही चालू है, लेकिन वीज़ा एप्लीकेशन शुरू होने वाला है। और जो उनका क्वारंटाइन का प्रोसेस है वो भी जल्दी हम उसके बारे में अपडेट करेंगे कि जिन लोगों का क्वारंटाइन का प्रोसेस करना है, जिनका वीज़ा आ गया था, फ्लाइट होने वाली है, या जिनका वीज़ा एप्लीकेशन में था, वीज़ा आने वाला है, वो सारी चीज़ें हम टाइम टू टाइम आपको अपडेट करते रहेंगे। जैसे भी हमारे पास में कोई अपडेट आएगा हम डेफिनेटली आपको अपडेट करेंगे। फिलहाल के लिए आज की अपडेट Work Permit के लिए है और न्यू एप्लीकेशंस हम एक्सेप्ट करना शुरू कर रहे हैं।
बेसिक सैलरी सेम रहेगी, साढ़े पाँच सौ बेसिक होती है, ओवर टाइम मिला के उनको आठ सौ, नौ सौ, हज़ार जैसी सैलरी हो सकती है। फ्यूचर उनके हाथ में होता है, आगे जैसी मेहनत करेंगे वैसे उनको लाभ मिलेगा इसका। दोस्तों General Worker की प्रोफाइल में कोई भी प्रोफाइल हो, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, टेक्नीशियन कोई भी हो, शुरू में उनको एज अ जनरल हेल्पर जाना पड़ेगा। उसके बाद में वहाँ पर उनकी जो परफॉर्मेंस है, उनकी फिटमेंट के हिसाब से उनको जॉब अलॉट किया जाएगा। उनकी जो प्रमोशन होगा उसी हिसाब से होगा। अगर वो अपने फील्ड में एक्सपर्ट हैं तो डेफिनेटली उनको उनकी प्रोफाइल का काम मिल जाएगा। फिलहाल शुरू में वो लोग एज अ General Worker के रूप में जाएंगे। एज लिमिट 20 साल से लेकर 35 साल के बीच में एज लिमिट होती है। गल्फ रिटर्न होते हैं उनको प्रायोरिटी दी जाती है। Singapore यूटर्न होते हैं उनको और प्रायोरिटी दी जाती है। और जो फ्रेशर कैंडिडेट होते हैं उनका भी प्रोसेस होता है, उनको भी फाइल एक्सेप्ट होता है। Work Permit में ज़्यादा इशू नहीं होता है। Work Permit में ऑलमोस्ट रिजेक्शंस कभी नहीं होते हैं, 99.9% रिजेक्शंस नहीं होते हैं। वहाँ पर सिर्फ सिंपल क्राइटेरिया है, मेडिकली फिट होना चाहिए, फिजिकल फिट होना चाहिए, एज लिमिट में होना चाहिए और मेल कैंडिडेट होना चाहिए, इंडियन पासपोर्ट होल्डर होना चाहिए। पासपोर्ट पर कम से कम डेढ़ साल की वैलिडिटी होना चाहिए। इतनी चीज़ें अगर फुलफिल करते हैं तो कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है Singapore में Work Permit के लिए। मेडिकल फिटमेंट में मेजर डिसीज नहीं होनी चाहिए, जैसे टीबी होती है, कैंसर होती है, हेपेटाइटिस होता है, एचआईवी होती है। जो मेजर डिसीज हैं वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बड़ी-बड़ी बीमारियां बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर नॉर्मल चीज़ें हैं जो दवाओं से ठीक हो जाती हैं उनको एक्सेप्ट किया जा सकता है। टोटल प्रोसेसिंग टाइम दो से तीन महीने का होता है, लगभग ढाई से तीन महीने मान के चलो, ढाई से तीन महीने का होता है। तो अभी जैसे नेक्स्ट मंथ में एंड में हम कुछ फ्लाइट उम्मीद कर रहे हैं, अगर एंड नहीं हुआ तो फर्स्ट या सेकंड वीक ऑफ अगस्त में कुछ फ्लाइट्स होंगे, उसके बाद फिर सीक्वेंस वाइज फ्लाइट होना चालू हो जाएंगे। वैसे उम्मीद है, 99% उम्मीद है कि कुछ Work Permit की फ़्लाइट जुलाई में भी होगी। उसके बाद जैसे सीक्वेंस बनेगा, भगवान करे अभी आगे चलकर ये लॉकडाउन दोबारा ना हो तो ये सीक्वेंस रेगुलर रहेगा। जुलाई में भी फ्लाइट होगी, अगस्त में भी होगी, सितंबर में होगी और ये सीक्वेंस चलता रहेगा। सो दोस्तों, जो लोग भी Work Permit के लिए इंटरेस्टेड हैं वो अपने डॉक्यूमेंट्स लेके हमारे ऑफिस में विजिट करें। जो भी working डेज होते हैं सोमवार से शनिवार के बीच में, और टाइमिंग अगर ध्यान रखें तो मॉर्निंग टाइम में आएंगे तो बेटर होगा, सेम डे उनको फ्री किया जा सकता है, उनकी एग्रीमेंट फॉर्मेलिटी सब कुछ कंप्लीट हो सकता है। और सबसे बड़ा निवेदन है कि आप जब भी आप आते हो तो डॉक्यूमेंट्स की पासपोर्ट और Resume की जीरोक्स कॉपी कंपलसरी है, बाकी डॉक्यूमेंट्स आप सॉफ्ट कॉपी लेके आएँ और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी कैरी करें, जो हमें रिक्वायरमेंट होगी वो हम ले लेंगे। और इसमें फ़ोटो, Passport Size फ़ोटो रहेगी, प्लस एक पोस्ट कार्ड साइज फ़ोटो भी चाहिए। Passport Size फ़ोटो रहेगी वाइट बैकग्राउंड के साथ में, क्वालिटी अच्छी होना चाहिए और पोस्ट कार्ड साइज फ़ोटो भी चाहिए। वर्कर प्रोफाइल के लिए होंगे तो उनको सिंपल कपड़ों में फ़ोटो खिंचवानी है। सिंपल कपड़े लाइक जैसे एक नॉर्मल कपड़े जो डेली रोज़मर्रा के कपड़े होते हैं वो पहन के खिंचवाएंगे। इसमें ऐसा नहीं कि बढ़िया प्रेस करके टाई लगा के ड्रेस वैसा नहीं पहनना होगा, नॉर्मल कपड़े पहन के वो एक पोस्ट कार्ड साइज फोटो खिंचाएंगे और एक Passport Size फ़ोटो खिंचाएंगे। ये फोटो और बाकी डॉक्यूमेंट्स जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करूंगा वो सभी डॉक्यूमेंट्स लेके हमारे ऑफिस में विजिट कर सकते हैं। अभी General Worker के लिए, Work Permit के लिए डॉक्यूमेंट्स कंटिन्यू रहेंगे। अगर कुछ बड़ा अपडेट आएगा तब हम आपको अपडेट करेंगे। फिलहाल जो भी कैंडिडेट Singapore में Work Permit के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन वो लोग कभी भी हमारे ऑफिस में विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, वैकेंसी कैसी लेकर पसंद आई तो अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, जिससे रिलेवेंट लोगों को इसका लाभ मिल सकता है। और अधिक जानकारी के लिए प्रोसेस के अलावा, चूँकि मैंने वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, तो वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन उसके अलावा अगर कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे कलीग को कॉल कर सकते हैं। हमारे एचआर कलीग जो भी हैं वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। आप कॉल कॉल करेंगे मॉर्निंग 10 टू 5 पीएम के बीच में, सोमवार से शनिवार के बीच में। छुट्टी के बाद या छुट्टी वाले दिन प्लीज़ कॉल ना करें। और बाहर से जो लोग भी हैं वो प्लीज़ ऑडियो कॉल या वीडियो कॉल ना करें। अगर बाहर से हैं तो आप ऑडियो मैसेज ड्रॉप कीजिए या प्रॉपर टेक्स्ट मैसेज कीजिए। WhatsApp Calling बिल्कुल भी परमिटेड नहीं है, WhatsApp पर चैटिंग भी परमिटेड नहीं है। और हमारे ऑफिस में सारी कॉल्स को रिकॉर्ड किया जाता है, तो उन चीज़ों को प्लीज़ ध्यान में रखें। जो भी इंक्वायरी है वो प्रॉपर तरीके से करें। हम लोग डेफिनेटली पूरा सपोर्ट करेंगे सभी कैंडिडेट्स को जो अप्लाई करना चाहते हैं, जिनको हमसे ज़्यादा जितना हो सकता है उतना हम सपोर्ट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। लेकिन कैंडिडेट को भी प्रॉपर प्रोफेशनल वे में कम्युनिकेशन करना होगा। जो रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन है वो पूछेंगे, ओपन इन्फॉर्मेशन नहीं पूछेंगे, क्योंकि ओपन इस वीडियो उस वीडियो सभी वीडियो के बारे में। सो दोस्तों उनसे निवेदन है कि प्लीज़ पहले वीडियो पूरा देखें, उसके बाद आप जो इन्फॉर्मेशन पूछेंगे हमारे कलीग डेफिनेटली आपको अपडेट करेंगे। दोस्तों हमारे कलीग हैं वो कॉल सेंटर के एम्प्लॉय नहीं है, वो एचआर हैं और एचआर से आप रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन पूछेंगे डेफिनेटली आपको जानकारी मिलेगी। ऑफिस में डेली 700 से लेकर 1000 के बीच में कॉल्स आते हैं, तो आप इस चीज़ का आइडिया लगा सकते हो कि इन्फॉर्मेशन कितनी एक्यूरेट होना चाहिए जो पूछते हैं, क्वेरी कितनी एक्यूरेट होना चाहिए। टाइम पास के लिए कॉल प्लीज़ ना करें, अपने टाइम और हमारे टाइम की वैल्यू करें। दोस्तों अगर कोई व्यक्ति office time के बाद, कई कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो वर्किंग वाले हैं, जो जॉब करते हैं, अगर वो जॉब करते हैं तो उनसे निवेदन है कि आप एक पूरा ऑडियो मैसेज बनाएं, या फिर बेहतर होगा कि आप टेक्स्ट मैसेज बनाएं, ऑडियो मैसेज ना बनाएं, टेक्स्ट मैसेज बनाएं, जिसमें आपका पूरा नाम, City, applied position, क्वालिफिकेशन और कौन सी प्रोफाइल में अप्लाई करना चाहते हैं और रिलेवेंट एक्सपीरियंस कितना है, ये चीज़ें लिखने के बाद में आपको क्या-क्या जानकारी चाहिए और उसके बारे में जो जो आपकी क्वेरीज हैं वो एक ही मैसेज में टाइप करें। सिर्फ हाई करके I want to apply करके ऐसा नहीं, प्रॉपर मैसेज करेंगे। भले आप लेट इवनिंग में मैसेज डालो कोई इश्यू नहीं, अगर और उसमें मेंशन कर देने का I am working so I can not attend the call या मैं कॉल रिसीव नहीं कर सकता, वो अगर मेंशन करेंगे तो आपको WhatsApp पे ही रिप्लाई आ जाएगा। जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए वो आपको डेफिनेटली मिल जाएगी, लेकिन आपको प्रॉपर कोऑर्डिनेट करना होगा।
ऐसा नहीं कि आपकी छुट्टी सात बजे होती है, आप आठ बजे कॉल कर रहे हैं और फिर सोचो कि नहीं रिस्पॉन्स नहीं आता, बिल्कुल नहीं। इसमें आपको जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं उसके हिसाब से अगर कोऑर्डिनेट करेंगे तो डेफिनेटली आपको भी अच्छा लगेगा और हमारी प्रोसेस भी अच्छी लगेगी। सो इससे सही रहेगा कि आप एक प्रॉपर मैसेज ड्राफ्ट करें। थोड़ा टफ रहेगा एक बार मैं शुरू में, लेकिन आप प्रॉपर मैसेज ड्राफ्ट करें। मैसेज भेजेंगे तो हमारे कलीग आपको सामने से प्रॉपर मैसेज टाइपिंग करके भेजेंगे, लेकिन चैटिंग बिल्कुल परमिटेड नहीं है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा, पसंद आया तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोस को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।